नमस्कार, सुबह सवेरे की खबरों में बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ पूजा खंडूरी
और मैं हूं आपके साथ रहनुमा। चलिए नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मध्य प्रदेश में शिवराज राज अब खत्म हो चुका है। अब मोहन यादव मध्य प्रदेश के नए CM बन चुके हैं। मोहन यादव जो हैं वो OBC समुदाय से आते हैं। हालांकि अभी राजस्थान का CM कौन होगा इस पर घोषणा नहीं की गई है। भोपाल में BJP विधायक दल की मीटिंग में उज्जैन दक्षिण सीट से विधायक मोहन यादव को नेता चुना गया। बता दें, शिवराज सिंह ने उनके नाम का प्रस्ताव रखा था, जिसका सभी विधायकों ने समर्थन किया। वहीं जगदीश देवड़ा और राजेश शुक्ला राज्य के दो डिप्टी CM होंगे। चर्चा है कि वे 14 दिसंबर को शपथ लेंगे। शुरू में मोहन यादव के साथ कुछ ही नेता शपथ लेंगे, उसके बाद मंत्रिमंडल को विस्तार दिया जाएगा। जिस तरह छत्तीसगढ़ में विष्णुदेव साय के बाद मध्य प्रदेश में मोहन यादव सामने आए हैं, उससे उम्मीद लगाई जा रही है कि राजस्थान में भी आज नया सरप्राइज देखने को मिल सकता है।
और ये खबर दिल्ली वासियों के लिए इसलिए काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाती है क्योंकि आपके लिए ये जानना ज़रूरी है कि आज तारीख 12 दिसंबर है और 12 दिसंबर 1911 के ही दिन दिल्ली को देश की राजधानी का दर्जा मिला था। आज के ही दिन दिल्ली को देश की राजधानी बनाने का फैसला किया गया था। भारत दौरे पर आए ब्रिटेन के किंग जॉर्ज फाइव ने इसकी घोषणा की थी। पहले देश की राजधानी कलकत्ता, यानी कि जिसको अब कोलकाता कहा जाता है, वो हुआ करती थी। लेकिन 1905 में जब बंगाल का बंटवारा हुआ तो अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह शुरू हो गया। बंटवारे की वजह से पैदा हुआ विद्रोह शांत ही नहीं हो रहा था। इसी वजह से अंग्रेज़ों ने दिल्ली को राजधानी बना दिया। दिल्ली के बारे में उस समय ये कहा जाता था कि कोई भी इस पर ज़्यादा समय तक राज नहीं कर सकता, और ऐसा हुआ भी। दिल्ली को राजधानी घोषित करने के 36 साल के अंदर ही अंग्रेज़ों ने भारत छोड़ दिया और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत आज़ाद हो गया।
शराब घोटाले मामले में दिल्ली के पूर्व डिप्टी CM और आम आदमी पार्टी के नेता मनीष सिसोदिया की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने मनीष सिसोदिया की न्यायिक हिरासत को 10 जनवरी 2024 तक बढ़ा दी है। अदालत ने ईडी को 10 जनवरी को अगली सुनवाई से पहले आरोपी व्यक्तियों को 540 पन्नों के अतिरिक्त दस्तावेजों के प्रति उपलब्ध कराने का भी निर्देश दिया। कार्यवाही के दौरान अदालत ने मामले में दिन प्रतिदिन की सुनवाई के अनुरोध वाले ईडी के एक आवेदन पर सुनवाई स्थगित कर दी। न्यायाधीश ने कहा कि मामला फिलहाल दस्तावेजों की जांच के चरण में है और इस चरण के समाप्त होने तथा आरोपी व्यक्तियों के खिलाफ आरोप तय होने के बाद मुकदमा शुरू होगा। दिल्ली आबकारी नीति 2020-21 को बनाने और इम्प्लीमेंटेशन में भ्रष्टाचार में कथित भूमिका के लिए सीबीआई ने 26 फरवरी को सिसोदिया को गिरफ्तार किया था। तब से आप नेता न्यायिक हिरासत में है। ईडी ने तिहाड़ जेल में पूछताछ के बाद 9 मार्च को सीबीआई की प्राथमिकी से जुड़े धन शोधन मामले में सिसोदिया को गिरफ्तार किया था।
राजधानी में हवा की गति कम है, इस वजह से प्रदूषण की स्थिति बेहद खराब श्रेणी में है। अगर हम सोमवार की बात करें तो औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स जो मापा गया था वो 317 था, जो शनिवार के मुताबिक तीन और ज़्यादा नंबर्स में सूचकांक में आगे बढ़ चुका है। सुबह से ही धुंध के साथ कोहरा देखने को मिला। दोपहर में हल्की धूप खिली, लेकिन आसमान में हल्के बादल छाए रहे। उनतीस इलाकों में हवा बेहद खराब और छह इलाकों में खराब श्रेणी में दर्ज की गई। मौसम विभाग का अनुमान ये है कि गुरुवार तक हवा बेहद खराब श्रेणी में रहेगी। मौसम विशेषज्ञों का कहना यह है कि हवा की गति चार किलोमीटर प्रति घंटे है। ऐसे में प्रदूषण का फैलाव नहीं हो रहा है। इससे हवा में प्रदूषण के कण संघन हो गए हैं। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड सीपीसीबी के मुताबिक दिल्ली में सोमवार को उनतीस इलाकों में हवा बेहद खराब श्रेणी में दर्ज की गई। इसमें नेहरू नगर में सर्वाधिक एयर क्वालिटी इंडेक्स दर्ज किया गया। यहाँ वायु सूचकांक तीन सौ तिरासी रहा। आरकेपुरम में जहाँ तीन सौ बावन रहा तो द्वारका सेक्टर आठ में तीन सौ अड़तालीस, मुंडका और जीएलएन में तीन सौ उनतालीस, बवाना और जहांगीरपुरी में तीन सौ छत्तीस एयर क्वालिटी इंडेक्स दर्ज किया गया। एनएसआईटी द्वारका में तीन सौ चौंतीस सूचकांक दर्ज किया गया। साथ ही छह इलाकों में हवा खराब श्रेणी में दर्ज की गई। यहाँ मंदिर मार्ग में दो सौ सत्तानवे, मथुरा रोड में दो सौ नब्बे, लोधी रोड में दो सौ चौरासी और आया नगर में दो सौ सतासी दर्ज किया गया। डीटीयू में 280 तो दिलशाद गार्डन में 240 सूचकांक दर्ज किया गया, जो कि काफ़ी खराब श्रेणी में आता है।
राजपूत नेता सुखदेव सिंह गोगामेड़ी हत्या मामले में एक नया अपडेट सामने आया है। आपराधिक नेटवर्क से जुड़ी एक महिला को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं बाकी आरोपियों को अदालत के सामने पेश करके उन्हें सात दिनों के लिए पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। जयपुर के पुलिस आयुक्त बीजू जॉर्ज जोसेफ ने बताया कि गोगामेड़ी की 5 दिसंबर को हत्या से पहले करीब एक सप्ताह तक शूटर नितिन फौजी को अपने घर में रखने वाली पूजा सैनी को गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि पूजा सैनी अपने पति के साथ जयपुर के जगतपुरा में किराए के फ्लैट में पूजा बत्रा के नाम से रह रही थी और उनके पति महेंद्र कुमार मेघवाल उर्फ समीर घर से फरार हैं। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार आरोपी पूजा सैनी और उसका पति महेंद्र शूटर नितिन फौजी के लिए हथियार तस्करों के रूप में काम करते थे।
और सोमवार की ही अगर हम बात करें तो फिर सिविल लाइंस में एक सरकारी स्कूल में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने एक ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया। साथ ही उन्होंने तमाम बातें वहां पर कही। कहा, शिक्षा हमारी प्राथमिकता है। जिस ऑडिटोरियम का उद्घाटन किया गया वो किसी सिनेमा हॉल से कम नहीं नजर आता है। और उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
पंजाब में बीस हज़ार सरकारी स्कूल हैं, यहाँ पे तो हज़ार के करीब हैं। पंजाब में बीस हज़ार सरकारी स्कूल हैं और सारे सरकारी स्कूलों के अंदर एक साथ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ काम शुरू हो गया। बहुत बुरा हाल है वहाँ भी, जैसे पहले दिल्ली में होता था वहाँ भी शुरू हो गया। बिकॉज हमारी आइडियोलॉजी है कि देश को अगर हमें बदलना है तो हम चार लोग जो बैठे हैं स्टेज पे हम नहीं बदल सकते, हम तो बहुत छोटे लोग हैं। देश को तो आप ही लोग बदलोगे। और आप लोगों को सशक्त करने के लिए, आप लोगों को एम्पावर करने के लिए शिक्षा सबसे बड़ा हथियार है। तो जो जो देश अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं दे, दे सकता वो तरक्की नहीं कर सकता। जो काम पचहत्तर साल में होना चाहिए था वो अब होने लगा है। ऊपर वाले का शुक्र है अब तो होने लगा है। और मैं समझता हूँ कि ये जो शिक्षा को ठीक करने का सिलसिला है धीरे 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 तेजी से फैलेगा। अब सब लोग बाकी सरकारों को भी लगने लगा है कि शिक्षा को बदलना चाहिए। अब कोई सरकार ये नहीं कह सकती, कोई पार्टी ये नहीं कह सकती कि ये हो नहीं सकता। पहले सरकारें कहती थी यार सरकारी स्कूल ठीक नहीं हो सकते, सरकार गवर्नमेंट कैनॉट रन स्कूल्स। हमने दिखा दिया गवर्नमेंट कैन रन स्कूल्स। और हमने ये भी दिखा दिया कि जो सरकार स्कूल नहीं चला सकती वो सरकार क्या चलाएगी फिर? जिस सरकार से स्कूल नहीं चलते वो सरकार क्या चलाएगी फिर? स्कूल चलाना, स्वास्थ्य सेवाएं देना, अच्छा इलाज करना, ये तो बेसिक जिम्मेदारी है किसी भी जिम्मेदार सरकार की। नहीं तो हम टैक्स किस बात का देते हैं? लाखों करोड़ों रुपए का टैक्स देते हैं, किस चीज़ का टैक्स देते हैं? इसीलिए तो देते हैं कि हमें अच्छी शिक्षा मिलेगी, अच्छी बिजली मिलेगी, अच्छा पानी मिलेगा, अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं मिलेगी। हर चीज़ को प्राइवेट सेक्टर को दे दोगे तो फिर एक दिन सरकार को भी दे दो प्राइवेट सेक्टर।
तो ये थी दिन भर की अहम खबरें जिन पर हमारी नज़र रहने वाली है।
ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए Navodaya Times.